नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Exam Study में। दोस्तों आज बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में, यानी कि आपने न्यूज़ में सुना होगा कि mad cow disease क्या है, और ये न्यूज़ में बहुत ही चर्चा का विषय रहा। तो इससे संबंधित जो हमारे क्वेश्चंस होते हैं एग्जाम में, वो आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि ये क्या है और क्यों फैल रहा है और न्यूज़ में क्यों है। तो इसी के बारे में पूरे वीडियो में चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि ये न्यूज़ में क्यों था, Why in News. तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये वर्ल्ड का मैप क्यों है। तो इसमें यह है कि ब्राज़ील ने जो बीफ है, यानी कि बीफ आप जानते होंगे, उसको, उसका जो एक्सपोर्ट है वो बंद कर दिया है, यानी कि चाइना में एक्सपोर्ट होता था। तो हमारा ब्राज़ील कहाँ पर है? ये ब्राज़ील आप देख पा रहे होंगे, ये ब्राज़ील का हिस्सा है और ये है पूरा चाइना। तो ब्राज़ील ने जो बीफ है चाइना में एक्सपोर्ट करना बंद कर दिया है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जो mad cow disease है वो कंफर्म हो गई है, यानी कि बहुत तेज़ी से फैल रहा है। इसलिए ब्राज़ील ने जो बीफ का एक्सपोर्ट है वो चाइना में बंद कर दिया पूरी तरह से। इसलिए चर्चा का विषय काफ़ी ज़्यादा रहा और न्यूज़ में भी आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला होगा कि ये जो mad cow disease है ये क्या है। तो इसी के बारे में सारी चीज़ें देखेंगे। अब बात ये आती है कि ये मैड काउ जो हमारा डिजीज़ है ये है क्या। एमसीडी शॉर्ट में हम कहेंगे mad cow disease. तो mad cow disease जो है इसे हम लोग बीएसई के नाम से भी जानते हैं। बीएसई, बीएसई का फुल फॉर्म भी हमसे पूछा जा सकता है। बीएसई का फुल फॉर्म होता है बोवाइन स्पंजीफॉर्म, और ई से मतलब होता है इंसेफेलोपैथी, E N C E P H A L O P A T H Y. तो यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि बीएससी का फुल फॉर्म क्या है, बीएससी चर्चा में क्यों रहा, तो आप उसको क्लियरली आप उसका आंसर टिक कर सकते हैं, यानी कि बोवाइन स्पंजीफॉर्म इंसेफेलोपैथी। बोवाइन होता है, बोवाइन नॉर्मली हमारा एक इंग्लिश में भी वर्ड आता है, इसको बोलता है लाइक ए काउ, यानी कि बोवाइन को उन सब नॉर्मल टर्म्स में अगर हम बात करें तो बोलते हैं कि जो बहुत ज़्यादा भोला भाला होता है, गाय जैसा होता है, उसके लिए जो वर्ड आता है वो बोवाइन आता है। तो बीएससी अगर आपसे पूछा जाए कि बीएससी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आप क्लियरली उसका आंसर दे सकते हैं कि बोवाइन स्पंजीफॉर्म इंसेपो, इंसेफेलोपैथी कहते हैं। ठीक है, तो आपको यहाँ पर ये क्लियर हो गया होगा। और इससे क्या इफेक्ट होता है बीएससी से? इससे जो हमारी सेंट्रल जो नर्व सिस्टम होती है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, यानी कि जो हमारी तंत्रिका तंत्र होती है और जो हमारे एडल्ट कैटल होते हैं, उनका जो नर्वस सिस्टम होता है डायरेक्टली वो इफेक्ट हो जाता है इस डिजीज़ से। तो आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि बीएससी क्या होता है, बीएससी का फुल फॉर्म क्या होता है और इससे क्या चीज़ें इफेक्ट करती है बॉडी में। तो इससे जो नर्वस सिस्टम होता है एडल्ट कैटल का वो डायरेक्टली इफेक्ट होता है। अब बात आती है कि ये कैसे, इसका कारण क्या है इस फैलने का, इस बीमारी का। तो जो इसमें इन्फेक्शियस एजेंट होता है, इन्फेक्शियस एजेंट की अगर हम बात करें तो जो उसका एबनॉर्मल वर्जन होता है प्रोटीन में, वो क्या करता है, वो नॉर्मली जो सेल की सरफेस होती है उसको पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देता है, सेल सरफेस को डिस्ट्रॉय कर देता है। और फिर डिस्ट्रॉय करने के साथ ही जो ये टर्म्स होता है पूरा, जो सेल सरफेस डिस्ट्रॉय होती है उसको कहते हैं प्रियॉन। प्रियॉन तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि इस इन्फेक्शियस एजेंट में जो एबनॉर्मल जो वर्जन होता है, जो प्रोटीन्स के अलावा जो सेल सरफेस को डिस्ट्रॉय करता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे कहते हैं प्रियॉन। तो यहाँ पर आपका ये जो एक टर्म्स है प्रियॉन, ये भी क्लियर हो गया कि इस डिजीज़ से जो हमारा सरफेस, अ, सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता है वो क्या होता है, प्रियॉन। अब इसमें बात यह आती है कि जो ये प्रोटीन होते हैं, जब प्रोटीन चेंजमेंट होता है, प्रोटीन का, प्रोटीन जब अल्टर्ड होता है यानी कि चेंजमेंट होता है, ठीक है, तो चेंज होने के साथ ही जो नर्वस सिस्टम होता है उसके जो टिश्यू होते हैं, नर्वस सिस्टम के जो टिश्यू होते हैं उसमें से हमारा दो चीज़ें इफेक्ट होती हैं, एक तो हमारा ब्रेन और दूसरा हमारा होती है जो स्पाइनल कॉर्ड। अब अगर आप देखें, चाहे कोई भी इंसान हो या कोई भी जानवर हो, उसमें से उसकी बॉडी के जो सबसे इम्पॉर्टेंट जो पार्ट होते हैं वो क्या होता है, एक तो हमारा ब्रेन होता है, दूसरा होता है हमारा स्पाइनल कॉर्ड यानी कि जो रीढ़ की हड्डी होती है। अगर यही अगर हमारा इफेक्ट हो जाएगा तो बॉडी में क्या बचेगा, कुछ भी नहीं। तो फाइनली क्या होता है कि अगर ये दोनों चीज़ें इफेक्ट करती हैं तो फाइनली जो एनिमल होता है उसकी डेथ हो जाती है। तो ये डायरेक्टली जो ये डिजीज़ है इसमें जो इफेक्ट होता है वो होता है ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, इसलिए ज़्यादा ख़तरनाक है। और सबसे बड़ी बात यह है कि फैलता कैसे है। तो दोस्तों ये जो बीएससी है, बीएससी के बारे में जो मैंने बताया, ये सबसे ज़्यादा जो इफेक्ट करता है जब जानवर क्या करते हैं, दूषित, दूषित भोजन यानी कि जो फीडिंग, फीडिंग करते हैं, ठीक है, उससे सबसे ज़्यादा ये, अ, इफेक्ट होता है। यानी कि दूषित भोजन के अलावा ये डायरेक्टली क्या होता है कि बॉडी में इसका इंटरेक्शन होता है, कोई भी दूषित चीज़ है डायरेक्टली बॉडी में आएगी और इससे जो डिजीज़ है बीएसई, ये जानवरों के शरीर में फैल जाएगी। तो ये इसके स्प्रेड होने का सबसे ज़्यादा मेन कारण है। अब सिम्टम्स कैसे होते हैं इसके, अगर मैं सिम्टम्स की बात करूं, इसके सिम्टम्स क्या हैं, तो इसमें आप देखेंगे कि जो काउ है सबसे ज़्यादा इफेक्टिव, सबसे ज़्यादा जो इसका प्रभाव देखने को मिल रहा है वो काउस में, यानी कि गाय में देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले क्या होगा कि जो गाय होगी वो बहुत ज़्यादा दुबली होने लगेगी और इसके साथ ही उनको चलने में यानी कि वॉक करने में बहुत ज़्यादा ट्रबल का सामना करना पड़ेगा। और इसके साथ ही जो उनका नर्वस सिस्टम होगा और उनका जो कलर होगा वो कहीं ना कहीं वायलेंट होने लगेगा और बहुत ज़्यादा वायलेंट होने लगेगा और वो बहुत ज़्यादा वायलेंट भी होने लगेंगी, ठीक है। तो ये सारे सिम्टम्स उनको देखने को मिलेंगे अगर ये डिजीज़ उनको हुई है। इसके बाद अगर किसी भी काउ में अगर एक बार ये सिम्टम्स देखने को मिल गए, सिम्टम्स स्टार्ट हो गया, तो जो गाय होगी बहुत ज़्यादा थिकर होने लगेगी यानी कि दुबली होने लगेगी। इसके साथ ही फाइनली उसका जो इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, काउ की क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। तो यूजुअली ये जो पूरा प्रोसेस यानी कि इस डिजीज़ का जो टाइम पीरियड होता है वो होता है दो वीक से लेके सिक्स मंथ तक ये टाइम पीरियड होता है, यानी कि दो वीक से छः महीने के अंदर आपको इसका इफेक्ट देखने को मिलेगा। और फाइनली इसका क्या होता है, इसके कॉजेज़ के कारण डेथ हो जाती है। अब इसका ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें कि इसका ट्रीटमेंट क्या है, तो ट्रीटमेंट की बात आती है, अभी तक इसका कोई भी ट्रीटमेंट नहीं खोजा गया है, अभी तक कोई भी इसका इलाज संभव नहीं हो पाया है और ना ही कोई इसकी वैक्सीन बनी है। तो इसीलिए ये थोड़ा सा ज़्यादा चर्चा में था। तो इससे रिलेटेड जो भी मैंने आपको टर्म्स बताए हैं कि इसका जो पूरा इफेक्ट टाइम पीरियड है वो कितना होता है, दो वीक से लेकर छः मंथ तक का होता है, और किस चीज़ को सबसे ज़्यादा इफेक्ट करती है, तो स्पाइनल कॉर्ड और जो आपका ब्रेन होता है उसको ज़्यादा इफेक्ट करता है। इसके साथ ही फैलता कैसे है, तो दूषित भोजन को डायरेक्टली अगर बॉडी में आ, संपर्क में आता है तो उस वजह से होता है। बीएसई का फुल फॉर्म क्या होता है वो भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। और जो सेल सरफेस को डिस्ट्रॉय करता है उसको क्या कहते हैं, प्रियॉन कहते हैं। इसके साथ ही बीएसई का फुल फॉर्म होता है बोवाइन स्पंजीफॉर्म इंसेपो इंसेफेलोपैथी, ठीक है। और इसमें से सबसे ज़्यादा इफेक्ट क्या होता है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, और सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है एडल्ट कैटल में।
और ये अभी न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि ब्राज़ील ने जो हमारा बीफ है वो चाइना में एक्सपोर्ट करना बंद कर दिया है, इस वजह से ज़्यादा चर्चा में था। तो दोस्तों जब कोई चीज़ ज़्यादा न्यूज़ में होती है तो उसके एग्ज़ाम में आने के चांसेस भी ज़्यादा हो जाते हैं। तो I hope ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अगर ऐसे वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो प्लीज़ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी वीडियो आए तो सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you so much.